यारूस के अटेक करने पर यूकरेन का साथ नहीं देगा बृटिन अमेरिकी हाइपरसॉनिक मिसाइल का टेस्ट कैसे हुआ फेल क्या अब भारत में बने गिरा फेल समंदर में देखे हिंदुस्तान के कौन सी वार्शिप सैने तैयारी और वैश्विक तनाव से जुड़ी बड़ी खबरे आप देखे टॉप नाइन वार्जों विशेश प्रजेक्ट P-15B के तहट तैयार भारते नोसेना की स्चिलत डेस्ट्रोइड की पहली जलक सामने आई है मौरमगाव डेस्ट्रोइड का आज पहला सी ट्रायल हुआ मौरमगाव भारत में वनी अदोनक युदिक शिप है इस दूसरी आइनस मौरमगाव को 2022 तक नोसेना में शामिल किया जाएगा भारत में ही बनाए जा सकते हैं राफेल बिमान रिपोर्ट्स के मताबि फरांस ने इसका प्रस्ताब दिया है जिसके तहर्ष सिर्फ राफेल की तक्निक भारत के साथ शेयर की जा सकती है इसके लावा फ्रांस ने एरक्राफ्ट केरियर और दूसरे फाइटर जेट्स भारत के लिए बनाने का भी प्रस्ताब दिया है युक्रेन और रूस के बीच जारी टेंशन को लेकर बिटेन के डिफेंस से क्रेटरी ने बड़ा बयान दिया है बेन वॉलस ने कहा कि अगर रूस ने युक्रेन पर हमला किया तो इसकी बहुत कम उमीद है कि बिटेन या दूसरे नाटो देश्ट युक्रेन में अपनी सेना भेजेंगे या रूस को चुनोती देंगे युक्रेन से जारी तनाब के बीच रूस ने वस्चिमी वॉर्डर पर अपने अधुनिक वॉमबर्स बेजे हैं रिपोर्स के मताबिक रूसर बिलारूस एर फोर्स के दो टी यू-22M3 वॉमबर सुकोई 30 SM फाइटर जेट्स ने युक्रेन वॉर्डर के नजदीक पैट्रोलिंग की है सीडिया में बिटेन की रूयल एर फोर्स ने दुश्मन के डॉन को माल गराया ये पहली बार है जब रॉयल एर फोर्स ने ऑपरेशन शेडर के तहत एर टू एर फाइट में दुश्मन पर हमला किया है ऑपरेशन शेडर आई-एस-ई के खिलाब ब्रिटेन और अमेरिका की सेयुक्त मुहीम है अमेरिका ने कारकों विवान के जड़ी एक क्रूज मिसाइल लॉंच किया है ड्रेफिट ड्रेगन प्रोग्राम में पिछले पाँच महिनों में MC-130J, EC-130SJ और C-17A के जड़ीय मिसाइल लॉंच किये गए अमेरिके एरफोर्स द्वरा किया गया हाइपरसोनिक हत्यार का परिक्षन फेल हो गया है रिपोर्ट के मताबिक AGM-183A मिसाइल को B-Waman H-Pomber में अटेच कर टेस्ट किया जाना था लेकिन मिसाइल बेंक से अलग ही नहीं हुई यती इस्ती बार है जब AGM-183A की टेस्टिंग में गल्ड बढ़ी होई है गिराके राजधानी बगदाद के सुरक्षित ग्रीन जोन में दो रॉकेट आगे गए ग्रीन जोन में अमेरिकी दूता वास सहित तमाम सरकारी मारतें मौजूद हैं रिपोर्ट के मताबिक एक रॉकेट को सी राम डिफेंस सिस्टिम की मदद से नश्ट कर दिया गया जबकि दूसरा कत्यूशा रॉकेट ग्रीन जोन में गिरा जिससे दो कारे शवतिगरस्थ हो गई साथी अरब के खामिश मुशायत इलाके में विस पोर्ट से लधे ड्रोन से हमली की कोशिश की गई साथी सेना के मुताबिक ये हमला यमन की सेना की ओर से किया गया साथी के डिफेंस फोर्स ने यमन के ड्रोन को मार गिराने का दावा किया है कर दो किया है